हेलो फ्रेंड्स, आज है FRUARY की 10 तारीख। आज मैं मेरी प्लांट के ऊपर, ADENIUM प्लांट के ऊपर कुछ काम करने वाली हूँ। तो क्या करने वाली हूँ मैं वो शेयर करूँगी, आपको बताऊँगी इस FRUARY के मंथ में आप क्या-क्या कर सकते हैं, क्या करना ज़रूरी है, ठीक है। तो सबसे पहले अगर आपके प्लांट, अ, विंटर के टाइम शेड में रखे थे तो उसको आप फर्स्ट ये कीजिए, बिल्कुल धूप में, जहाँ पर धूप मिलेगा प्लांट को, ऐसे जगह पे आप शिफ्ट कर दीजिए। क्योंकि विंटर के टाइम ऐसे बहुत एक, आ, सब ये करते हैं ना कि ये डॉर्मेंसी पीरियड होता है, फॉग से फ्रॉस्ट, फ्रॉस्ट से बचाने के लिए हम शेड में रखते हैं। तो उसे आप धूप में रखिए क्योंकि ये धूप बहुत लाइक करता है, ठीक है। तो मेरा तो प्लांट हमेशा टेरेस के ऊपर ही रख, मैं रखती हूँ, कोई शेड के नीचे नहीं रखती हूँ। और दिन भर इसको सनलाइट मिलता है। तो अब पहले इसे धूप में रखिए और आपके प्लांट को रिपोर्ट करना ज़रूरी है तो इसे रिपोर्ट कर दीजिए। ये इसका कॉडेक्स देखिए कितना सुंदर है। तो जब इसे रिपोर्ट करते हैं ना दूसरे टाइम, तो कॉडेक्स जितना जहाँ से दिखाई देता है ना, फिर जब रिपोर्ट करते हैं तो कॉडेक्स को थोड़ा सा और ऊपर करके हमें रिपोर्ट करना चाहिए। मैं ये दोनों प्लांट को अब रिपोर्ट नहीं करने वाली क्योंकि सितंबर के मंथ में मैंने रिपोर्ट किया था और मैं जब रिपोर्ट किया था, रिपोर्टिंग का वीडियो भी आपके साथ में शेयर किया था, आप चाहे तो मेरे चैनल में जाके देख सकते हैं। सितंबर में मैंने रिपोर्ट किया था 4 महीने पहले। तो अब मैं सिर्फ इसे प्रून करने वाली हूँ ब्रांच को और खाद दूंगी, ठीक है। तो किस तरह से प्रून करूँगी देखिए, बहुत ज़्यादा छोटा करके इसे नहीं प्रून करने वाली, मैं थोड़ा-थोड़ा करके मैं प्रून करूँगी। और प्रून क्यों करते हैं देखिए, प्रून नहीं करते हैं तो ये जो ब्रांच है ना लंबा हो जाएगा और एक ही ब्रांच होगा उसमें फूल आएगा। लेकिन हम प्रून कर देंगे तो ये हर एक ब्रांच को मैं प्रून कर दूंगी और सभी में से हर एक ब्रांच में से ना 2-3, अ, नए शूट्स निकलेगा, ब्रांच और भी घना हो जाएगा और जितने ज़्यादा ब्रांच होगा उतना ही, अ, हमें फूल मिलेगा, है ना। तो इसीलिए हम प्रून करते हैं। तो ये देखिए, तो जिसी भी, जिस भी कटर से या ब्लेड, अ, किसी भी चीज़ से आप प्रून करते हैं ना तो उसे डिसइनफेक्ट कर, करना चाहिए डेटॉल से, किसी सैनिटाइज़र से। तो मैंने भी कर लिया था, तो प्रून कर मैंने कर लिया है। अब प्रून करने के बाद जो ज़रूरी काम है ये है साफ का फंगिसाइड। मैं हमेशा यही मैं यूज़ करती हूँ। आपके पास, अ, कोई फंगिसाइड नहीं है तो घरेलू उपाय आप ले सकते हैं, यूज़ कर सकते हैं। घर में जो किचन में हम यूज़ करते हैं हल्दी, तो वो हल्दी या फिर दालचीनी होते हैं ना, उसके पाउडर बनाकर आप इसे यूज़ कर सकते हैं कटिंग करने के बाद, प्रून करने के बाद। तो मेरे पास साफ का फंगिसाइड होता है, मैं जहाँ से कटिंग किया है ना, कट किया है, प्रून किया है, वहाँ पर ये साफ का फंगिसाइड मैं लगा दे रही हूँ, ठीक है। तो सारे ब्रांच के ऊपर ही जहाँ जहाँ से मैंने कट किया है ये मैं साफ का फंगिसाइड दूंगी, क्योंकि, ये ADENIUM के प्लांट ना बहुत इसमें फंगल का अटैक होता है तो फंगल का अटैक ना हो तो इसीलिए ये साफ का फंगिसाइड हम दे रहे हैं, ठीक है। तो ऐसे आपको करना है। और गर्मी के टाइम, इस टाइम आप इस तरह से क्या करेंगे ना, जैसे मैं कर रही हूँ, आपको बोल रही हूँ, तो ये गर्मी के टाइम आपको बहुत ही सुंदर से इसमें से फूल मिलेगा। तो देखिए अब इस वाले प्लांट को भी हमें प्रून करना है। तो देखिए मैंने दोनों प्लांट को ही अच्छे से प्रून कर दिया है। अब इसमें मुझे खाद देना है, तो मैं क्या-क्या देती हूँ यहाँ पर देखिए। मैं वर्मी कंपोस्ट यूज़ करती हूँ मेरे ये ADENIUM प्लांट के लिए। तो ये है वर्मी कंपोस्ट, यहाँ पर ये है बोन मिल। बोन मिल बहुत अच्छा होता है, रूट्स को बहुत मजबूत करता है क्योंकि इसमें कैल्शियम होता है, इसमें से मतलब कै, कैल्शियम का सोर्स है, तो ये बोन मिल इसीलिए यूज़ करती हूँ। ये है नीम केक, ये भी बहुत अच्छा फर्टिलाइज़र है, और ये है साफ का फंगिसाइड। तो सबको मिक्स कर लेना है, ठीक है। अब मैं सिर्फ यही खाद मैं दूंगी, ठीक है। आप चाहे तो इसमें जो रेड पोटाश होते हैं ना, वो भी एक चम्मच आप यूज़ कर सकते हैं। और ये, ये ADENIUM के प्लांट देखिए मिट्टी कितने ड्राई है, तो इसको ज़्यादा पानी की ज़रूरत है नहीं, लेकिन ऐसा भी नहीं कि पानी बहुत ही कम देना है, देना है लेकिन आ, कम देना है। तो मैंने क्या किया है, ये दोनों प्लांट की साइड से मैंने मिट्टी को थोड़ा बाहर कर लिया है, ये देखिए इसी मिट्टी को मैं फिर यूज़ करूँगी। तो ये जो खाद मिक्स करके रखा है, ये चारों तरफ से, प्लांट की चारों तरफ से मुझे ये खाद दे देना है, ठीक है। तो थोड़ा साइड से गिर गया है, तो दोनों प्लांट में अच्छे से मुझे खाद दे देना है। और ये खाद देने के बाद ये जो मिट्टी जो हम दोनों पॉट में से निकाले हैं ना, यही मिट्टी को फिर खाद के ऊपर हमें दे देना है, ढक देना है खाद को, ठीक है। ऐसे करेंगे ना तो गर्मी के टाइम बहुत ही आपको अच्छे से फूल मिलने वाला है। मेरे ये दोनों प्लांट में बहुत ही सुंदर से फूल मिलता है, इसके ऊपर भी मैं वीडियो शेयर किया है। तो ये देखिए अब इस तरह से मिट्टी से ढक देना है। तो ये काम मैं कर लेती हूँ। देखिए जो भी खाद मैंने मिक्स किया था सब मैं दोनों पॉट में दे दिया। उसके बाद जो हम आ, मिट्टी निकाले थे वो भी मिट्टी ऊपर डाल दिया है। अब ये फंगिसाइड का पानी, आ, इस पानी के साथ थोड़ा सा फंगिसाइड मैंने फिर से मिक्स किया था, तो वो पानी मैं दे रही हूँ। किसी भी प्लांट में जब हम खाद देते हैं ना, तो खाद देने के बाद ज़रूर पानी देना चाहिए, क्योंकि हम भी जब खाना खाते हैं उसके बाद हम पानी पीते हैं, तो प्लांट को भी पानी देना चाहिए खाद देने के बाद। मैं हमेशा जब भी मेरे प्लांट में खाद देती हूँ तो उसके बाद मैं पानी दे देती हूँ, ठीक है। और केमिकल, केमिकल फर्टिलाइज़र जो यूज़ करते हैं उनको तो ज़रूर देना चाहिए।
तो देखिए मैंने दोनों प्लांट में खाद दे दिया, प्रून कर लिया और इसे पानी भी दे दिया है, ठीक है। तो अगर आपके पास भी ये प्लांट है तो आप इस तरह से धूप में रखिए। इसे भी मैं धूप में रखूँगी, लेकिन वीडियो बनाने के लिए थोड़ा इस साइड में रखा था मैंने, क्योंकि मेरे इस साइड में ना थोड़ा छाव रहता है, वो देखिए। और देखिए टेरेस के ऊपर बिल्कुल धूप है, तो बाद में इसे मैं फिर धूप में शिफ्ट कर दूँगी। तो आप भी इसे प्रून कीजिए, धूप में रखिए और रिपोर्ट करना है तो रिपोर्ट कर लीजिए, खाद दीजिए, पानी दे दीजिए दे दीजिए और पानी थोड़ा चेक करके दीजिए। तो यही शेयर करना था फ्रेंड्स, वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना। बाय।